All right guys, welcome back to our new video. So आपको पता है कि CSAB Round 2 का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है और आपने सारा अपना रिजल्ट देख लिए होंगे और आपको पता चल गया हो कि आपको कौन सा सीट मिला है, फाइनली किस कॉलेज में आपको Online Reporting करना है। सो, मैं इस वीडियो में पूरा डिस्कस करूंगा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कि कैसे आपको प्रोसेस करने हैं Online Reporting में। और मैं बता दूं कि ऐसा नहीं है कि आपको सीट मिल गया तो आपको एडमिशन हो गया, फाइनली आपको Online Reporting कंप्लीट करेंगे तभी जाके आपको एडमिशन मिलेगा, ठीक है। सो इसमें गलती ना करें, इसके वजह इसके वजह से अगर आप गलती करते हो डेफिनेटली आपका सीट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। सो इसके लिए अगर आप हमारा ADMISSION HELPDESK ज्वाइन करना चाहते हैं तो डेफिनेटली ज्वाइन कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें आप कोई भी डाउट अपना Online Reporting से रिलेटेड कॉल करके पूछ सकते हो, ओके। और स्टेप बाय स्टेप सारा गाइडेंस ले सकते हो, मेंटरशिप की कैसे कैसे क्या करने हैं सारे चीज़ें आप हमसे पूछ सकते हो, ओके। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और इसमें स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा कैसे कैसे आपको प्रोसेस करना है, क्या क्या चीज़ें करनी है, ठीक है। और मैं इसमें ये भी बताऊंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स जो हैं जो बच्चों को डाउट होता है, लाइक अंडरटेकिंग क्या होता है, ठीक है। तो सारा कुछ मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। सो स्टार्ट करते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। पहला स्टेप क्या होगा आपका, स्टेप वन, आपका रिजल्ट आ गया तो आपको क्या करना है कि CSAB website पर राउंड टू का latest provisional admission letter download करना है, ठीक है। लेटेस्ट मतलब राउंड टू का ही प्रोविजनल एडमिशन लेटर, ठीक है, प्रोविजनल एडमिशन लेटर। अब ये अगर मान लेते हैं कोई बंदा josaa से सीसे में सीसा में गया ही नहीं है तो josaa वाला ही करेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे josaa भी लिख देता हूँ, ठीक है, ऑल राइट। ये पहला आपका स्टेप होगा। और दूसरा स्टेप क्या होगा, दूसरा स्टेप है कि मान लेते हैं किसी कॉलेज मिल गया, लेट से एनआईटी सूरत मिल गया किसी को, ठीक है। तो अब क्या करना है, उसको सूरत का वेबसाइट खोलना है। अब सूरत के वेबसाइट पे उस सेक्शन में जाना है, किसी भी कॉलेज का जो मिला है उसके वेबसाइट जाना है, और जहां पर Online Reporting से रिलेटेड जो भी नेसेसरी आपको इन्फॉर्मेशन दिए गए हैं उसको पढ़ना है। आप उसको आप एक दिन मतलब आज शाम आज अच्छे से पढ़िए उसको और देखिए क्या क्या स्टेप है, सारे कुछ समझिए, ठीक है। कोई डाउट होता है तो कॉलेज में पूछ सकते हो या हमारा ADMISSION HELPDESK ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अब जो जनरल स्टेप्स होते हैं वो मैं बताता हूँ। पहला स्टेप क्या होता है कि रजिस्ट्रेशन करना होता है आपको, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको लिंक दिया होगा, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद अपना यूज़र आईडी आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद लॉगिन करोगे तो आपको सारा कुछ डिटेल फिल करना होगा अपना। आप डिटेल फिल करोगे और डिटेल फिल करोगे तो उसमें क्या होगा आपको, उसमें आपको एडमिशन के टाइम मतलब जब डिटेल फिल करोगे तो उसमें क्या करना होगा कि आपका जो फ़ी पे करना होगा, सेमेस्टर फ़ी, मतलब फ़ी पे करना, फ़ी कितना पे करना है आपको उसी वेबसाइट पे सारा कुछ डिटेल दिया होगा कि कितना आपको फ़ी पे करना है, ठीक है। लेट से मान लेते हैं 75 के आपने ऑलरेडी पे किए तो 73 के आपका माइनस हो जाएगा सेमेस्टर फ़ी में से, और बाकी बचा होगा मान लेते हैं लेट से 8500 है, तो आपको 8500 पे करना है। और वो कैसे करना है पे, वहाँ पे लिंक दिया होगा पे करने के लिए, तो वहाँ से आप लिंक से पे करके, और डेफिनेटली जब पे करोगे ना, जब आपका सक्सेसफुल हो जाएगा तो उसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लेना। अदरवाइज मान लेते हैं अगर उसका आपको रिसिप्ट नहीं मिलता है तो स्क्रीनशॉट आप सबमिट कर सकते हो। वहाँ पे ऑप्शन आता है कि ऐड फाइल करने के लिए कि आप फाइल ऐड करोगे, जो भी आप पेमेंट की हो उसका प्रूफ, प्रूफ ऑफ पेमेंट होता है ना, proof of institute payment fee, ठीक है। सो वो वाला आप ऐड करोगे स्क्रीनशॉट, या अगर आपको डॉक्यूमेंट जो वहाँ पर डाउनलोड करने को मिल जाएगा रिसिप्ट, तो वहाँ से आप कर सकते हो, ठीक है। डिटेल फिल कर दिए, रजिस्ट्रेशन कर दिए, फ़ी भी पे कर दिए, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट मेन यही होता है, ठीक है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना। तो सारे वेबसाइट पर जितने भी आपको जो भी कॉलेज मिले होंगे उसके वेबसाइट पे पर्टिकुलर कॉलेज का लिस्ट होगा, ठीक है, सॉरी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट का लिस्ट होगा, ठीक है। तो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट का लिस्ट होगा तो वही आपको तैयार करना है और वही सबमिट करना है। और उसको कैसे सबमिट करना है, उसको स्कैन करना है, ठीक है, स्कैन करके सबमिट करना है और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट का, ठीक है। लेट से इन केस किसी भी कोई डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है, लेट से मान लेते हैं आपके पास गैप सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, गैप सर्टिफिकेट नहीं है तो एक अंडरटेकिंग आता है, एक अंडरटेकिंग आता है। ये क्या होता है, अनअवेलेबिलिटी ऑफ डॉक्यूमेंट, मतलब कोई डॉक्यूमेंट अवेलेबल नहीं है उसके लिए आप अंडरटेकिंग फिल करते हो। ये आपको josaa के वेबसाइट पे भी मिल जाएगा और पर्टिकुलर जिस कॉलेज पे आप वेरिफिकेशन कर रहे हो वो कॉलेज पे भी मिल जाएगा। तो उसमें क्या हो कि आपके पास जो जो डॉक्यूमेंट नहीं है ना, वो डॉक्यूमेंट उसमें मेंशन कर दो कि ये ये नहीं है, और आप उसमें डेट आपको दिया रहेगा कि इतने डेट से पहले आपको सबमिट कर देना है, तो उतने डेट तक पहले आप सबमिट कर दो। ये एक पहला अंडरटेकिंग होता है अनअवेलेबिलिटी ऑफ डॉक्यूमेंट के लिए। दूसरा अंडरटेकिंग क्या होता है, दूसरा अंडरटेकिंग ये होता है कि ये आ, हर पर्टिकुलर कॉलेज का अपना होता है, ठीक है, तो उस कॉलेज के वेबसाइट पे ही आपको मिलेगा। इसमें क्या होता है कि आपको एक ये सेल्फ अंडरटेकिंग होता है, मतलब कि वो आपसे फॉर्म फिल कराते हैं कि अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट गलत अपलोड करोगे और फाइनली जब फिजिकल वेरिफिकेशन होगा तो उस टाइम जब मतलब कॉलेज को अलॉट, जो अलॉटेड कॉलेज है वहाँ विजिट करोगे तो वहाँ पर अगर वो डॉक्यूमेंट गलत निकला तो आपका क्या होगा, सीट कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये होता है एक अंडरटेकिंग। तो ये आपको कॉलेज के वेबसाइट पे ही मिलेगा और इसको क्या करना है, स्टाम्प पेपर पे नहीं बनवाना है, ठीक है। बहुत लोगों को डाउट आ रहा है कि स्टाम्प पेपर पे बनवाना है क्या, नहीं, और ना ही एंटी रैगिंग जो है वो स्टाम्प पेपर बनवाना है, ठीक है। तो ये सारे आपको फॉर्म को ही फिल करना है जो कॉलेज आपको प्रोवाइड किया है, और गैप सर्टिफिकेट को स्टाम्प पेपर बनवाना है, ओके। तो ये रहा डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट का लिस्ट ऑलरेडी मैंने बता दिया है, और वैसे भी जितने भी कॉलेज हैं सारे कॉलेज पे आ, कुछ कुछ डॉक्यूमेंट अलग अलग हो सकते हैं, तो सारा कुछ लिस्ट आउट किया गया है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट हो सकते हैं उस कॉलेज पे वो सारा कुछ दिया है, तो वहाँ से आप सबमिट कर सकते हो, ठीक है। तो ये रहा जो भी स्टेप्स होते हैं, रजिस्ट्रेशन, सारा डिटेल फिल करना, फिर फ़ी पे करना, फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट सबमिट करना। और नेक्स्ट क्या है हमारा, नेक्स्ट है जब इतना सारा कर लोगे तो उसके बाद क्या होगा कि आपके जो कॉलेज मिला है वो कॉलेज से आपको एक ईमेल आएगा, ठीक है। जो भी आप ईमेल दिए रहोगे वही ईमेल देना जो आपके पास होगा, ठीक है। तो जो ईमेल दिए रहोगे उसी ईमेल पे आपको क्या आएगा, इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करने के लिए कोई व्हाट्सअप ग्रुप आएगा, ठीक है, या ऑफिशियल ग्रुप आएगा, वो आप ज्वाइन कर लोगे तो वहाँ से आप ऑफिशियली ज्वाइन हो जाओगे कॉलेज में, ठीक है, इंस्टीट्यूट में। फिर वहाँ से आपके क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। फिर क्या होगा कि आपका इंस्टीट्यूट ईमेल आईडी कुछ दिन में बन जाएगा, ठीक है, और लगभग वन वीक में आपको इंस्टीट्यूट ईमेल आईडी मिल जाएगा, जिससे आप क्या करोगे कि उससे आप क्या होगा कि आप क्लासेस ज्वाइन कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, पूरा Online Reporting प्रोसेस होता है। और I hope मैंने सारा कुछ डिस्कस कर दिया है इसमें कि कैसे कैसे करना है, क्या क्या स्टेप्स होंगे। और कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट करो या मेरे को इंस्टाग्राम पूछो, या आपको बहुत प्रॉब्लम आता है तो आप डेफिनेटली हमारा ADMISSION HELPDESK ज्वाइन कर लो, स्मूथली सारा कुछ हो जाएगा, ठीक है। So thanks for watching this video and please make sure that you hit the like button and also subscribe to my channel.